नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmyvani पर। दोस्तों, chiyaan vikram हमेशा से एक ऐसे एक्टर रहे हैं जिनकी फिल्मों में हमें शानदार एक्टिंग देखने को मिलती आई है। वे अपने किरदार को प्ले करने के लिए किसी भी हद तक गुजरने को तैयार रहते हैं और ये बात हमने सेतु से लेकर काशी, पीथा मगन, अपरिचित, देवैया थिरुमगल, रावणन और आई जैसी कई फिल्मों में ऑलरेडी नोटिस किया हुआ है। मगर अफसोस पिछले कई सालों से विक्रम जैसे उम्दा एक्टर की फिल्में भी बॉक्स ऑफिस पर back to back under perform करती आ रही थीं। फिल्मों के न चलने की एक बड़ी वजह यह भी थी कि विक्रम सर की फिल्मों से पब्लिक को कुछ ज़्यादा ही एक्सपेक्टेशन रहती है और एक मीडियोकर फिल्म भी विक्रम सर का नाम होने पर कमज़ोर ही मालूम पड़ती थी। यही वजह थी कि 2015 के बाद से 10 इंद्राकुल्ला, स्केच, सामी स्क्वायर, कोदाराम कोंडन और कोबरा जैसी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर औंधे मुंह गिरी। वहीं कार्तिक सुब्बाराज के डायरेक्शन में बनी महान, जो कि एक वेल एक्लेम्ड फिल्म थी, उसे ओटीटी पर रिलीज किया गया था, इसलिए हार्डली वो फिल्म chiyaan vikram सर के मार्केट को ऊपर उठा पाने में कारगर साबित हुई थी। दोस्तों, विक्रम सर को एक अच्छे कमबैक का काफ़ी लंबे समय से इंतजार था। अर्ली 2000 में जो चार बड़े हीरो उभर कर आए थे, उसमें किसी एक्टर का करियर जो सबसे डामाडोल मालूम पड़ रहा था वो थे सबसे बेहतरीन एक्टर chiyaan vikram. मगर फाइनली बीते दिनों chiyaan vikram सर को बॉक्स ऑफिस पर असली सफलता मिल चुकी है। जी हाँ दोस्तों, 30 सितंबर 2022 को रिलीज हुई मणिरत्नम सर के डायरेक्शन में बनी पोन्नियिन सेल्वन ने बॉक्स ऑफिस पर 500 करोड़ की कमाई करते हुए एक ब्लॉकबस्टर फिल्म का टैग अपने नाम किया है। इसी के साथ ये chiyaan vikram सर का एक ब्लॉकबस्टर कमबैक माना जाएगा। वहीं इनकी अगली फिल्म होने वाली है पी एस टू, जो डेफिनेटली इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 1000 करोड़ तक का बिजनेस करने का मादा रखती है, क्योंकि कहीं ना कहीं पी एस वन ने पी एस टू के लिए सक्सेस का पाथ ऑलरेडी तैयार कर दिया है। वहीं इस बीच विक्रम सर की एक और फिल्म अनाउंस हो चुकी है, ये है chiyaan61। इसका ऑफिशियल टाइटल Thangalaan अनाउंस किया गया है। साथ ही साथ फिल्म से जुड़े कुछ ग्लिम्स भी शेयर किए जा चुके हैं, बट हार्डली ही किसी ने इस पर बात करी है। बहरहाल विक्रम सर और उनके लुक पर हम थोड़ा बाद में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं director pa ranjith की। दोस्तों, director pa ranjith ने इससे पहले रजनीकांत सर को लेकर कबाली और काला जैसी फिल्में बना रखी हैं। वहीं 2021 की सरपट्टा परंपराई मेरी इनके निर्देशन में बनी one of the favourite film है। सरपट्टा परंपराई बेसिकली एक पीरियड स्पोर्ट फिल्म थी और पीरियड फिल्म का इनका जो प्रेजेंटेशन था वो नेक्स्ट लेवल था। वो फिल्म ऐसी थी जो आपको सच में 70 के दशक में लेकर जाती है। सिनेमेटोग्राफी और बीजीएम से लेकर फिल्म का हर एक टेक्निकल डिपार्टमेंट टॉप नॉच था और यही वजह थी कि फिल्म को मैग्नम ओपस स्टार्ट के साथ साथ हाईली क्रिटिकल अक्लेम मिला। दोस्तों, pa ranjith का ये एक अगला बड़ा प्रोजेक्ट है जिसमें उन्हें chiyaan vikram सर के साथ पहली बार काम करने को मौका मिला है। साथ ही साथ खास बात यह है कि ये भी एक पीरियड ड्रामा फिल्म है। सबसे पहले तो chiyaan vikram सर का लुक देखकर मुझे कमल हसन सर की फिल्म मरुधा नायकन की याद आई। मरुधा नायकन कमल हसन सर का one of the most prestigious project था, जो काफ़ी कोशिशों के बाद भी कंप्लीट नहीं हो पाई। फिल्म का मुहूर्त शॉट क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड ने दिया था और इस फिल्म की आधे से ज़्यादा शूटिंग भी हो चुकी थी, लेकिन बाद में फाइनेंशियल कारणों की वजह से ये फिल्म अनरिलीज्ड ही रह गई। थोड़ी रिसर्च हमने भी करी कि कहीं ये उसी कहानी पर बनी फिल्म तो नहीं है। पता चला कि ये टोटली डिफरेंट फिल्म है जिसकी कहानी केजीएफ पर बेस्ड होने वाली है। ना ना रॉकी भाई वाली केजीएफ की तरह नहीं। देखिए यश की जो केजीएफ थी वो एक फिक्शनल कहानी थी, मगर विक्रम सर की जो फिल्म है ये केजीएफ यानी कि कोलार गोल्ड फील्ड पर हुई एक सच्ची घटना पर आधारित होने वाली है। फिल्म की कहानी ब्रिटिश टाइम पीरियड की होने वाली है, जहाँ पर आपको रियल में माइनर्स के साथ क्या हुआ ये जानने को मिलेगा। फिल्म को रियल केजीएफ स्टोरी कहकर कोट किया जा रहा है। आपको बता दूं, फिल्म के राइटर एवं director pa ranjith इस फिल्म की कहानी पर पिछले चार सालों से काम कर रहे थे और उन्होंने अपनी रिसर्च पर किसी भी तरह की कोई कसर नहीं छोड़ी है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये एक पीरियड फिल्म है जिसे थ्री डी में बनाया जा रहा है। इस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पर काफ़ी बड़े स्केल पर रिलीज करने की प्लानिंग रखी गई है। हो सकता है कि शायद इस फिल्म से chiyaan vikram सर को भी हिंदी बेल्ट में अच्छी खासी सफलता मिल जाए। पहले फीमेल एक्टर्स के तौर पर रश्मिका मंदाना का नाम सजेस्ट हो रहा था, मगर अब ऑफिशियली मलयालम एक्ट्रेस पार्वती और मालविका मोहनन के नाम पर मोहर लगा दी गई है। साथ ही साथ फिल्म के director pa ranjith ने यह साफ कर दिया है कि उनकी फिल्म में जो उनकी हीरोइन है वो सिर्फ लव इंटरेस्ट के तौर पर नजर नहीं आएंगी। फीमेल एक्टर्स का भी एक स्ट्रॉन्ग प्लॉट फिल्म में रखा गया है। जीवी प्रकाश कुमार फिल्म का म्यूजिक डायरेक्ट करेंगे। साथ ही साथ ए किशोर कुमार की सिनेमाटोग्राफी हमें देखने को मिलने वाली है। फिल्म में विक्रम सर का लुक बहुत ही खतरनाक और डार्क शेडेड रखा गया है। लंबी दाढ़ी, लंबे बाल और साथ ही साथ विक्रम सर का जो इतना रफ लुक रखा गया है, इसमें शायद ही आपने किसी एक्टर को पहले देखा हो। ऊपर से पैर पटक पटक के वे जिस तरह से डांस कर रहे हैं वो सीरियसली काफ़ी इंप्रेसिव था। फिल्म में दिग्गज अभिनेता पशुपति भी एक अहम भूमिका में नजर आने वाले हैं। कुल मिलाकर विक्रम सर की इस फिल्म से खासा उम्मीदें हैं। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा एक छोटा सा वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस मूवी के बारे में जानना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।